हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। Russian ambassador in India जिनका नाम है Denis Alipov, वो 10 फरवरी को रशियन न्यूज़ एजेंसी को एक इंटरव्यू देते हैं और वो कहते हैं कि Russia एज एन कंट्री वो ये चाहते हैं कि भारत को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट मेंबरशिप मिले। अब यूनाइटेड नेशन और उसके जो एजेंसीज है उसको अपडेट करना क्यों ज़रूरी है, आज हम इस वीडियो में कुछ पॉइंट्स के साथ हम समझेंगे। और ना कि सिर्फ Russia बल्कि फ्रांस भी काफ़ी लंबे सालों से ये प्रयास कर रहा है, एटलीस्ट वो ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे आके वो ये कह रहा है कि वो चाहते हैं कि यूनाइटेड नेशन के जो पूरे एजेंसीज है उसमें अपडेट हो, और साथ में बहुत ही स्पष्ट और खुले शब्दों में फ्रांस भी ये चाहता है और ये कहता भी है कि भारत को एक परमानेंट मेंबरशिप मिलना चाहिए। आज हम इसी के बारे में बात करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। और अगर आपके पास कोई सजेशन है, कोई फीडबैक है तो वो मुझे या तो आप ईमेल करके बता सकते हैं या तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी अपने सजेशंस को आप मेंशन कर सकते हैं। तो यूनाइटेड नेशन का फॉर्मेशन होता है अक्टूबर 1945 में। अब 1945 या 1940s का जो पूरा दौर था वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर का दौर था। तो जो एजेंसीज या जो डिपार्टमेंट को बना, जो डिपार्टमेंट्स को बनाया गया था वो सारे के सारे का जो डिपार्टमेंट्स का जो माइंडसेट था वो कहीं ना कहीं एक वॉर का माइंडसेट था। 1945 से लेकर 2024 तक हम पहुंच गए हैं। कहने की ज़रूरत नहीं है कि तब से लेके अब तक कितने ग्लोबल चेंजेस हो चुके हैं, देशों के इकॉनमी कितनी की इकॉनमी बढ़ी है, कितनी की घटी है, और भी मेजर चेंजेस हुए हैं। लेकिन यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के जो पांच परमानेंट मेंबर्स हैं, पांच पांच परमानेंट मेंबर्स कौन-कौन से हैं? तो एक है यूएसए, दूसरा है Russia, तीसरा है चाइना, चौथा है फ्रांस और पांचवा है यूके। अगर आप मिडिल ईस्ट की बात करें तो मिडिल ईस्ट में टोटल 18 कंट्रीज़ हैं और अगर आप अफ्रीका की बात करें तो वहाँ पे कुछ 54 कंट्रीज़ हैं। अब अफ्रीका को रिप्रेजेंट करने वाला यूनाइटेड नेशन में कोई भी नहीं है। मिडिल ईस्ट को रिप्रेजेंट करने वाला यूनाइटेड नेशन में कोई भी नहीं है। मिडिल ईस्ट का इम्पोर्टेंस क्या है, क्यों है, कहने की ज़रूरत नहीं है कि अगर मिडिल ईस्ट से अगर ऑयल ना आए तो तकरीबन दुनिया का जो एनर्जी सप्लाई है वो डिसरप्ट हो जाएगा, जो कीमत है चीज़ों की वो कहीं और पहुंच जाएगा, जिसको कि शायद हम शब्दों में बयां भी नहीं कर सकते हैं। 54 अफ्रीकन कंट्रीज़ को रिप्रेजेंट करने वाला एक भी नहीं है। ये वही पांच कंट्रीज़ है जो चाहते हैं कि रिफॉर्म ना हो, भले वो मुंह से समय दर समय बड़ी-बड़ी बातें कहते हैं कि दुनिया में वॉर नहीं होना चाहिए या दुनिया में शांति बरकरार रहना चाहिए, लेकिन कहीं ना कहीं ये जो कुछ आपके खास करके चाइना, यूके और यूएस, ये खास करके कभी भी नहीं कहते हैं कि यूनाइटेड नेशन का जो बॉडी है या जो उसकी एजेंसीज है उसमें अपडेट या उसको अपग्रेड करना चाहिए, क्योंकि अगर उसमें अपडेट होगा या तो उसमें अगर कुछ अपग्रेडेशन होगा तो कहीं ना कहीं और भी नए मेंबर्स उसमें आके जुड़ेंगे। तो जब नए मेंबर्स उसमें आके जुड़ेंगे तो जो यूएस का वैल्यू या जो यूके का वैल्यू आज है वो कहीं ना कहीं सेम स्टेटस सेम वैल्यू किसी दूसरे देश को भी मिल जाएगा। तो जो देश आज यूएस के सामने शायद खड़ा नहीं हो सकता है वो भी कल को यूएस के साथ या उसके डिसीजन को अपोज करेगा। तो ये सब बातें जो है वो यूएस, यूके या चाइना को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। वैसे तो ये कहा जाता है कि इंटरनेशनल रिलेशंस में कोई भी किसी का परमानेंट फ्रेंड या परमानेंट एनिमी नहीं होता है, लेकिन कुछ एक्सेप्शंस एग्जिस्ट करते हैं जहाँ पे अगर आप रशिया और इंडिया का अगर आप रिलेशन की बात करें तो बहुत सालों से हमारे बीच में जो रिलेशन है वो एक जैसा है। बहुत सालों से जो इंडिया का ओपिनियन या जो भी हेल्प हम करते हैं रशिया को वो भी ऑलमोस्ट कांस्टेंट है, या जिस तरीके से रशिया हमें हमें हेल्प करता है उनका भी जो हेल्प करने का तरीका है वो भी कांस्टेंट है। अप्रॉक्सीमेटली 80-85% जो हमारा डिफेंस है वो डायरेक्टली डिपेंडेंट है रशिया के आर्म्स एमुनेशन पे। कुंडाकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट जो कि तमिलनाडु में है वो भारत का सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट है। वहाँ पे बहुत बड़े पैमाने पे आपका रशिया टेक्निकल असिस्टेंस पहुँचा रहा है, या मेक इन इंडिया इनिशिएटिव को हेल्प करना हो वहाँ पे भी रशिया का बहुत ही बड़ा कंट्रीब्यूशन है। रोजनेफ्ट रोजनेफ्ट नाम की एक, एक रशिया की कंपनी है जो कि 23 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट वो करके रखे हैं ऑयल रिफाइनरी में भारत में। तो ऐसे छोटे मोटे ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जिसको कि पढ़ने के बाद आपको ये मालूम पड़ेगा कि रशिया और भारत के बीच में जो रिलेशन है वो सच में अच्छा है, और बहुत हद तक हम ये कह सकते हैं कि रशिया हमारा ट्रस्टेड अलाय है। 1971 के अगस्त के महीने में भारत और रश भारत और तब के यूएसएसआर के बीच में एक डील साइन हुआ था, जिस डील में ये था कि अगर कोई भी देश भारत के ऊपर अटैक करेगा तो उस अटैक को यूएसएसआर अपने ऊपर अटैक मानेगा और उस अटैक का फिर जवाब देगा। ये वही साल है 1971 जब जिस साल दिसंबर के महीने में पाकिस्तान और भारत के बीच में जंग होता है, जहां पे इनडायरेक्टली और डायरेक्टली यूएसए जंग के पहले भी पाकिस्तान को हेल्प कर रहा था और जो ड्यूरिंग वॉर था वहाँ पे भी यूएसए पाकिस्तान को हेल्प कर रहा था। तो आप समझ सकते हैं कि एक एक्चुअल वॉर के टाइम पे यूएसएसआर कह लें या रशिया कह लें, वो भारत को हेल्प कर रहा था। आज इस बात को अगर आप पढ़ेंगे तो शायद उतना इफ़ेक्टिव ना लगे, लेकिन आप इस चीज़ को इमेजिन कीजिए कि अभी भारत वॉर में है और उस वक्त कोई देश आपको हेल्प कर रहा है, यानी कि हमें हेल्प कर रहा है। तो ऐसे छोटे बड़े बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जिसको कि हम देख के पढ़ के समझ सकते हैं कि रशिया हमारा एक ट्रस्टेड अलाय है।
आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.